तो दोस्तों आज है हमारे पास Samsung Galaxy M52 5G। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है, ये जो smartphone है काफ़ी ज़्यादा डिमांड में चल रहा है इस टाइम पे और काफ़ी लोग इसे परचेज भी कर चुके हैं। तो साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि ये जो फ़ोन जिस दिन लॉन्च हुआ था मैंने उसको उसी दिन परचेज कर लिया था और अगले दिन ये मेरे पास आ गया था। तो मैंने इसकी जो unboxing है और जो इसके रिव्यू है वो भी मैंने बना रखा है, अगर आपने वो वीडियोस ना देखी हो तो आप उनको भी जाकर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की हम वीडियो में बात करने वाले हैं इसके एक महीने बाद के रिव्यू की, क्या जो इसका स्नैपड्रैगन 778G है एक महीने बाद भी ऐसा ही परफॉर्म करता है, क्या कुछ हमें इंक्रीमेंट या फिर कुछ हमें डिक्रीज देखने को मिलता है परफॉर्मेंस में, क्या जो इसका कैमरा है वो अच्छा ही परफॉर्म कर रहा है इस टाइम पे भी या कुछ इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, सब कुछ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो दोस्तों बिल्ड क्वालिटी की बात करने से पहले मैं आपको बताता हूँ इसकी in hand feel. In hand feel में अब तक मैंने इससे अच्छा इस प्राइस रेंज में कोई भी smartphone नहीं देखा, इससे भी हल्के हल्के smartphone है इस प्राइस रेंज में, लेकिन जो इसका बड़ा डिस्प्ले के साथ इन्होंने जो रेक्टेंगल टाइप इनका डिज़ाइन बनाया है वो काफ़ी अच्छा लगता है हाथ में पकड़ने से और काफ़ी लाइट वेट भी है। तो इन हैंड फील इस रेंज में इसका सब। साथ ही साथ मैं बात करूँ इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी में आ जाता है इसका बैक, इसका हमें प्लास्टिक का देखने को मिलता है जो कि इतना डिसेंट है, कोई ज़्यादा अच्छा नहीं है। पीछे हमें कोई गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन नहीं देखने को मिलती। साथ ही साथ में इसका कैमरा मॉड्यूल का जो बम्प है वो भी इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन बताऊँ तो और मैं आपको बताऊँ उसमें हमें सामने स्क्रीन पे गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ में मैं आपको बताऊं तो उसमें मेरे को थोड़ी सी एक कमी देखने को मिली है जो कि इसके कॉर्नर्स पे थोड़े से हमें स्क्रैचेस देखने को मिल जाते हैं। माइनर स्क्रैचेस अगर आप नॉर्मल देखेंगे तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलने वाला, लेकिन अगर आप पास लाके देखते हैं थोड़ा सा लाइट में तो आपको स्क्रैचेस इस पर दिखाई देंगे। तो ओवरऑल मैं बताऊँ तो बिल्ड क्वालिटी डिसेंट है, लेकिन जो इन हैंड फील है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिली है। तो दोस्तों हम बात करते हैं इसकी एक बहुत बड़ी हाईलाइट की, वो है इसका डिस्प्ले। तो दोस्तों सबसे पहले अगर मैं इसके डिस्प्ले की स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करूँ तो उसमें हमें 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है जो कि सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले है और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ भी हमें देखने को मिल जाता है। बात अब ये आती है इसके व्यूइंग एंगल्स कैसे हैं। तो दोस्तों अगर व्यूइंग एंगल्स की बात करूं तो इसके व्यूइंग एंगल्स मेरे को इस रेंज में वही सबसे ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलेगा। सैमसंग का डिस्प्ले है तो हर एक चीज़ इसमें बेस्ट ही रहने वाली है। साथ ही साथ में मैं बताऊं तो इसकी जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो बेस्ट इन रेंज, फिर से मैं आपको बताना चाहता हूँ एक महीने बाद मुझे कोई इसमें चेंज नहीं देखने को मिला। साथ ही साथ में जो इसका 120 हर्ट्ज है वो कैसा काम करता है वो एक काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन रहता है लोगों का। सबसे पहले मैं बताऊं तो इसका जो 120 हर्ट्ज है वो मेरे को एक महीने में जैसा मैंने इसको इस्तेमाल करते हुए हो चुका है तो एक आधी बार मेरे को जिटर फील हुआ है, नहीं तो मेरे को अब तक तो जिटर फील हुआ ही नहीं। वो भी एक आधी बार कब जब मैंने स्विच ऑन किया हो या कुछ मैं हैवी काम कर रहा हूँ एकदम से मैंने कुछ और कर दिया हो तो, नहीं तो मेरे को अब तक इसमें कोई जिटर एक आधी बार फील हुआ नहीं तो जिटर फील हुआ ही नहीं है। तो 120 hertz is working very well.
तो दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें हमें वाइड वाइन एल वन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, H D R ten plus इसका डिस्प्ले भी है। तो अगर आप नेटफ्लिक्स का कंटेंट या फिर अमेजोन का कंटेंट को आप एंजॉय करना चाहते हो तो आप वो भी आप बड़े आराम से कर सकते हैं। काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस मुझे देखने को मिला है और एक महीने बाद भी कोई भी प्रॉब्लम इसमें अब तक मुझे नहीं आई है। आपको बताता हूँ इसके ब्राइटनेस के बारे में। ब्राइटनेस इसमें आठ सौ निट्स की हमें देखने को मिल जाती है, जो कि एक काफ़ी डिसेंट सी ब्राइटनेस है। लेकिन अगर आप कहीं बाहर जाते हैं, जैसे कि सनी एरिया हो गया जिसमें कि आपको ना दिखाई दे रहा हो, तो उसमें आपको दिक्कत बिल्कुल भी नहीं देने वाला। काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस इसकी मुझे देखने को मिली है। तो दोस्तों बात करते हैं इसकी एक और बड़ी हाईलाइट की, वो है इसका कैमरा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, टॉप नॉच, सीरियसली इस रेंज में इससे अच्छा कैमरा आपको देखने को नहीं मिलने वाला। साथ ही साथ मुझे इसमें जो मेन सेंसर है वो 64 मेगापिक्सल का हमें देखने को मिल जाता है, जो कि ब्रिलियंट फोटोज निकालता है। बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलने वाला है। अगर आप इससे आप फोटोज़ खींचने के लिए आप इस फोन को लेना चाहते हैं, इस रेंज में आपसे इससे बेटर फोटो कोई भी फ़ोन आपको नहीं निकाल के देने वाला। अल्ट्रा वाइड का सेंसर इसमें बताऊँ तो इसमें 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को मिलता है और अल्ट्रा वाइड जो सेंसर है वो भी काफ़ी तगड़ी तरीके से वर्क करता है। मुझे जैसे कि कुछ मैंने ऐसे फ़ोन्स देखे हैं जिनमें अगर हम नॉर्मल सेंसर से जो मेन सेंसर है उस पर अगर अल्ट्रा वाइड पे स्विच करते हैं तो कलर में डिफरेंस देखने को मिलता है। मुझे इसमें ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला। कलर बिल्कुल नेचुरल रहे हैं, बिल्कुल भी कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स या फिर बूस्टेड कलर्स मेरे को देखने को नहीं मिले। काफ़ी ही बेहतरीन एक्सपीरियंस मेरा इसका कैमरा के साथ रहा है। साथ ही साथ में जो इसका मैक्रो लेंस है, जैसे कि मैंने कुछ लोगों के कहते हुए सुना था कि जो इसका मैक्रो लेंस है वो इस रेंज में जो फ़ोन है जैसे कि Mi eleven lite N E five G, वो उनसे बेटर है, उनसे बेटर नहीं हो पा रहा है। तो दोस्तों मैं बताऊं आपको कि Mi eleven lite N E five G का इससे कम मैक्रो लेंस देखने को मिलता है और साथ ही साथ में क्वालिटी जो है वो इसकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी मुझे देखने को मिली है। बहुत ही बेहतरीन आपके मैक्रो फोटोज़ ये निकाल के देगा। लेकिन जो यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को इसमें कमी लगी मैक्रो लेंस में, वो थी इसकी डिस्टेंस। डिस्टेंस और थोड़ा सा पास ले जाके होता तो ज़्यादा अच्छा रहता और ज़्यादा अच्छे फोटोज़ निकलते, लेकिन उन्होंने डिफॉल्ट जो डिस्टेंस दे रखा है वो थोड़ा सा मेरे को ज़्यादा लगा है मैक्रो लेंस के हिसाब से। और अगर कैमरा फीचर्स के बारे में बात करूँ तो इसमें हम फोर के थर्टी एफ पी एस में शूट कर सकते हैं वीडियो, साथ ही साथ में हम इसमें थाउजेंड एट्टी पिक्सल्स में सिक्सटी एफ पी एस पे भी शूट कर सकते हैं। जैसे कि बहुत सी साइट पे गलत इन्फॉर्मेशन है कि थाउजेंड एट्टी पिक्सल्स में आप सिक्सटी एफ पी एस पे शूट नहीं कर सकते, और थर्टी एफ पी एस पे भी शूट कर सकते हैं, और slow mo, super slow motion and slow motion videos का भी इसमें आपको फीचर देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ में अगर फ्रंट कैमरा पे आते हैं तो फ्रंट कैमरा भी इस रेंज में दोबारा मैं आपको कहूँगा टॉप नॉच 32 मेगापिक्सल का इसमें फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी तगड़ी तरीके से वर्क करता है। काफ़ी ब्रिलियंट फोटोज आपको निकाल के देगा, चाहे वो अल्ट्रा वाइड हो चाहे वो मेन हो, काफ़ी सही फोटोज आपको निकाल के देने वाला है। और अगर मैं इसके फ्रंट वीडियो क्वालिटी के बारे में बात करूं, फ्रंट वीडियो फीचर्स के बारे में बात करूं, तो बहुत ही तगड़े मुझे देखने को मिले हैं। जैसे कि मैंने बताऊं आपको फोर के वीडियो आप इसके फ्रंट कैमरा से शूट कर सकते हो, साथ ही साथ में थाउजेंड एट्टी पिक्सल्स भी शूट कर सकते हो।
और 1080 पिक्सल्स में आप 60 एफ पी एस भी इसके फ्रंट कैमरा में शूट कर सकते हो 60 एफ पी एस में, जो कि एक काफ़ी बेहतरीन फीचर उन्होंने दिया है। और जो क्वालिटी है 60 एफ पी एस की वो काफ़ी तगड़ी देखने को मिलती है, कोई भी जिटर या फिर ऐसी, ऐसी कोई भी चीज़ मेरे को फील इसमें नहीं हुई। तो दोस्तों ओवरऑल अगर इसकी कैमरा क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो इस रेंज में सीरियसली टॉप नॉच मुझे देखने को मिलती है, कोई भी मुझे फ़ोन इसके आसपास भी देखने को नहीं मिला है। दोस्तों बात करते हैं इसके एक और इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में, वो है इसका यूआई एक्सपीरियंस। तो दोस्तों इसमें हमें वन you आई 3.1 देखने को मिलता है एंड्रॉइड 11 के साथ, और वन you आई 3.1 कोर नहीं है, फुल वर्जन हमें देखने को मिलता है। तो इसमें हमें काफ़ी स्पेशल अच्छे अच्छे फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ में इसके एक यूआई का एक स्पेशल आपको मैं चीज़ बताऊं, वो है इसकी सिंप्लिसिटी। बिल्कुल सिंपल यूआई देखने को मिलता है, जो कोई ज़्यादा एनिमेशन से कोई ऐसी चीज़ नहीं है। काफ़ी ऑप्टिमाइज ये फ़ोन मेरे को देखने को मिला है, काफ़ी सही देखने को मिला है। जो एक बग के बारे में बात करूँ, जो मेरे को सिर्फ एक ही बग इसमें देखने को मिला है, वो था एक टच रेस्पॉन्स। टच रेस्पॉन्स कभी-कभी मेरे को ऐसा लगा कि टच काम ना कराओ तो वो तो अपडेट में फिक्स हो जाता है, उसमें तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। लेकिन और मैं अगर बात करूँ ओवरऑल इसका यूआई का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा तगड़ा रहा है। तो और मैं बताऊं तो इसमें हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी तेज़ी से वर्क करता है, बिल्कुल भी दिक्कत आपको इसके साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट में नहीं आने वाली। और साथ ही साथ में इसकी जो पोजीशन है वो बिल्कुल सही है, आपको बिल्कुल भी अपना जो, अ, उंगली है वो स्ट्रेच नहीं करनी पड़ेगी इसको फिंगरप्रिंट को इस्तेमाल करने के लिए। और साथ ही साथ में और मैं इसके फीचर्स के बारे में बताऊँ तो इसमें हमें वाईफाई 6 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और जो अगर स्टोरेज की बात करूँ तो स्टोरेज इसमें हमें UFS 2.2 देखने को मिलती है, जो थोड़ा सा मुझे इसका ड्रॉबैक देखने को लगा है। इस रेंज में आपको UFS 3.1 वाले फ़ोन्स भी मिल जाते हैं, लेकिन UFS 2.1 जो इसमें है वो काफ़ी अच्छी तरह वर्क करती है, तो उसमें मुझे कोई दिक्कत अब तक देखने को नहीं मिली। दोस्तों आइए अब हम बात करते हैं इसकी बैटरी लाइफ के बारे में। बैटरी लाइफ इसकी मेरे को काफ़ी अच्छी देखने को मिली। जो यूआई है इसका वो काफ़ी ऑप्टिमाइज है और उसकी वजह से जो इसकी बैटरी बैकअप है वो काफ़ी अच्छा मुझे देखने को मिला है। पाँच हज़ार एम एच इसकी बैटरी देखने को मिल जाती है और साथ ही साथ में 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। दोस्तों एक और बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसको सैमसंग की ओरिजिनल साइट से परचेस करते हैं तो आपको इसमें 25 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा, जो कि इसमें से जो सपोर्टेड है वो 25 वॉट ही है, उससे ज़्यादा इसमें सपोर्टेड नहीं है। और अगर मैं बताऊं तो आप इसको अमेजोन या और अदर साइट से परचेस करते हैं तो इसमें आपको 15 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैंने इसको अमेजोन से परचेस किया तो इसमें मुझे 15 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिला है, जो कि इसको एक घंटा इक्यावन मिनट में फुल चार्ज कर देता है, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा टाइम है लेकिन वो बैटरी लाइफ को भी इंप्रूव कर देता है। दोस्तों ओवरऑल बात करूँ बैटरी लाइफ के बारे में तो स्क्रीन ऑन टाइम अगर आप हैवी यूसेज भी करते हो तो आपको छः साढ़े छः घंटे का बिल्कुल हैवी यूसेज पे स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा। और अगर आप थोड़ा सा भी लाइट यूसेज करते हो, सिर्फ दिन में आधा घंटा एक घंटा गेम खेलने का, या फिर आप ज़्यादा वीडियोस देखना पसंद करते हो, सिर्फ वीडियोस वीडियोस ही देखनी है आपको इस फ़ोन पर, तो आपको आराम से सात साढ़े सात घंटे का भी बैटरी बैकअप दे देगा, जो कि काफ़ी एक्सीलेंट इस रेंज में देखने को मिलता है। तो दोस्तों बात करते हैं हम इसके परफॉर्मेंस की। तो दोस्तों इसमें मैं परफॉर्मेंस में बात करूँ तो इसमें मैं स्नैपड्रैगन 778G देखने को मिल जाता है, जो कि अगर मैं बताऊँ तो जो इसका गेम जो इसका जीपीयू है वो इसमें हमें एडर्नो जो है वो इसमें 642L देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी डिसेंट है। इस प्राइस रेंज में जो मेरे को एडर्नो है वो थोड़ा सा कम देखने को मिला है। तो अगर मैं बात करूँ इसकी गेमिंग परफॉर्मेंस की तो गेमिंग परफॉर्मेंस इसकी मुझे डिसेंट देखने को मिली है। अगर आप कॉल ऑफ ड्यूटी खेलना चाहते हैं या फिर आप जेंशन इम्पैक्ट खेलते हैं तो आपको जेंशन इम्पैक्ट में हाई ग्राफिक्स में चला सकता है, कॉल ऑफ ड्यूटी भी काफ़ी सही एक्सपीरियंस मुझे इसको देखने को मिला है। लेकिन अगर BGMI की बात करूँ तो BGMI में मेरे को थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप्स इसमें देखने को अब भी मिलते हैं एक महीने बाद भी, जो कि इसमें एक अपडेट भी आ चुका है। तो दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात जो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ एक परफॉर्मेंस से रिलेटेड, जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी होगा। अभी क्या, जैसे कि आप लोगों को पता है इसकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी डाउन चल रही है, काफ़ी मतलब इस रेंज में आपको ऐसे भी फ़ोन मिलते हैं जिनके फ्रेम ड्रॉप बहुत ही कम होते हैं, इसके फ्रेम ड्रॉप काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों मैंने इसमें कंपनी से बात भी करी थी, तो उन्होंने मेरे को बताया था, एक ऐसी ट्रिक बताई थी जिससे कि इससे हम इसके हम परफॉर्मेंस इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो लाने वाला हूं, तो अगर आप वो ट्रिक जानना चाहते हैं जिससे इसकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाए और 100% गारंटीड इंक्रीज हो जाए, तो दोस्तों हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। दोस्तों ओवरऑल परफॉर्मेंस में मैं बताऊँ तो ये परफॉर्मेंस में डिसेंट है इस टाइम पे, और उन्होंने साफ ये बोला कंपनी वालों ने कि हमको काफ़ी इश्यूज इसके देखने को मिले हैं, काफ़ी लोगों ने कंप्लेन करी है कि इसकी जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ख़राब है। और साथ ही साथ में मैं आपको बताता हूँ वो एक बिग अपडेट भी इसमें लाने वाले हैं जल्द से जल्द, जिससे कि इसकी जो परफॉर्मेंस का जो सारी चीज़ें हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, ये खुद सैमसंग ने बोला है। तो दोस्तों परफॉर्मेंस तो इसकी ओवरऑल इस टाइम पे तो मेरे को इतनी अच्छी नहीं देखने को मिली, BGMI में फ्रेम ड्रॉप्स देखने को मिले हैं साथ ही साथ में, लेकिन फर्दर ये परफॉर्मेंस इंप्रूव हो जाएगी। तो दोस्तों फाइनल अब बात करते हैं कि क्या आपको ये जो फ़ोन है Samsung Galaxy M52 5G purchase करना चाहिए कि नहीं। जो ये प्राइस रेंज में इस टाइम पे मिल रहा है, जो 25 26 के में आपको ये 26 27,000 में आपको देखने को मिलता है, तो इस प्राइस रेंज में आपको ये परचेज करना चाहिए कि नहीं। तो दोस्तों परफॉर्मेंस की सबसे पहले मैं आपको बताऊं, जो लोग परफॉर्मेंस लवर्स हैं उनके लिए एक चीज़ है कि आप उसको अभी परचेज ना करें तो ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, क्योंकि इसमें भी एक बिग अपडेट आना बाकी है। उसके बाद जो परफॉर्मेंस है, जैसे कि सैमसंग ने बोला है कि वो पक्का परफॉर्मेंस टॉप नॉच इसकी करने वाले हैं। और साथ ही साथ में अगर मैं बताऊं, अगर आप ऐसे हैं जो मल्टीमीडिया कंज्यूमर हैं अगर आप, तो उसके लिए फ़ोन आपके लिए बेस्ट रहने वाला है, बिल्कुल बेस्ट चॉइस रहने वाली है, बिल्कुल भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली, कोई भी आपका एक्सपीरियंस किसी भी चीज़ में ख़राब नहीं रहने वाला। और अगर मैं बात करूँ उसके कैमरे की, जो एक बहुत बड़ी हाईलाइट है, कैमरा इसका काफ़ी बेहतरीन है, टॉप नॉच इस रेंज में। तो अगर आप कैमरे के लिए भी इस फ़ोन को लेना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन इस रेंज में रहने वाला है। डिस्प्ले में भी कोई कमी इसमें भी देखने को नहीं मिलने वाली। और मैंने जैसे कि आपको परफॉर्मेंस का तो बता ही दिया है कि इसमें एक अपडेट होने के बाद ये इसकी जो परफॉर्मेंस है वो फिक्स हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। आज की वीडियो पसंद आई तो आज हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपका कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी क्वेरी हो इस फ़ोन से रिलेटेड या किसी भी फ़ोन से रिलेटेड, तो दोस्तों हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें, हम उसको उसका जल्द से जल्द आंसर देंगे। साथ ही साथ में जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आप जानना चाहते हैं इसकी परफॉर्मेंस कैसे इंक्रीज करी जाए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे कि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए और आप सबसे पहले वीडियो को देख लें। तो दोस्तों मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।